Contact number को gmail में kaise save kare? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को batane wala hu, अगर आपने जो है कॉन्टैक्ट में किसी भी नंबर को save करना चाहते हैं लेकिन आपको पता नहीं है contact number को आप gmail में kaise save कर सकते हैं, आपको मालूम नहीं है gmail में number save kaise किया जाता है, इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखें। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu. तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। gmail में contact number को save करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूँ आप gmail में जो है contact number को आप kaise save कर सकते हैं। सबसे पहले आपको जो है यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पर अपने डायलर वाले पेज को ओपन कर लेना है, ठीक है, जहाँ से आप कॉल वगैरह लगाते हैं उसको ओपन कीजिए। एंड यहाँ पे आपको सबसे पहले जो काम करना है ना, आपको नंबर यहाँ पर चूज़ करना है, कौन सा नंबर आपको gmail में save करना है। अब जैसे कि मुझे यहाँ पर एक नंबर है, आप कोई सा भी नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि ये नंबर है और मुझे इस नंबर को gmail में save करना है, ठीक है। मैंने एग्जाम्पल के लिए कोई सा भी नंबर ले लिया है, आपको भी कोई सा भी नंबर ले लेना है। अगर आप जो number save करना चाहते हैं वो भी नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर में प्लस वाला आइकन दिखेगा, यहाँ पे देख सकते हैं, या फिर आपको यहाँ पर जो है क्रिएट ए न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इस प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है। अगर आपको प्लस वाला आइकन दिख रहा है तो वहाँ पे क्लिक कीजिए एंड इस तरीके का यहाँ पर आपको पेज देखने को मिल जाता है। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिल रहा होगा, आप जैसे कि देख सकते हैं। आपको इस पर क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करने के बाद अगर आपके सामने ये ऑप्शन आ रहा है तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करें, क्योंकि दोस्तों आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट वाला ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आप ये या फिर दोनों में से कोई एक सिलेक्ट कर लीजिए, जस्ट ऑन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। एंड क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाता है। अब यहीं से आप अपने किसी भी नंबर को gmail में save कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको जो है सेव टू का ऑप्शन मिलेगा। आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, ध्यान से आपको डिवाइस का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप यहाँ पे क्लिक करें एंड यहाँ पर आपको ढेर सारा मेल आपको दिख जाएगा। अगर आप फ़ोन में save करना चाहते हैं तो यहाँ पे फ़ोन में भी save कर सकते हैं। अगर आपको सिम कार्ड में save करना है तो नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप सिम कार्ड में भी इसको save कर सकते हैं। इसी के साथ जो gmail में आपको save करना है ना, यहाँ पर ढेर सारा gmail होगा, तो आपको उस gmail को चूज़ कर लेना है। gmail चूज़ करने के बाद वो gmail यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम पे क्लिक करके आप जो भी फर्स्ट नेम रखना चाहते हैं अपने फ्रेंड का वो यहाँ पर रख दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने जो है कुछ इस तरीके से रख दिया है, हेलो इस प्रकार से लिख देते हैं। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, मोबाइल पे क्लिक करना है, यहाँ पे मोबाइल सेलेक्ट रहना चाहिए। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको सेव का जो ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों आपका जो नंबर है वो यहाँ पर gmail में save हो गया, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। एंड इस प्रकार से ये जो gmail है वो आप किसी भी फ़ोन में लॉगिन करेंगे तो ये आपका नंबर जो है उसी फ़ोन में शो हो जाएगा। इस तरीके से आप भी यहाँ पर किसी भी नंबर को अपने gmail में save कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।